गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम तफ़हीम सेहत और सफ़ाई की मश्क करेंगे। सबसे पहले सवाल नंबर वन अल्फाज मायनी करेंगे, जो कि बुक में जो हम पढ़ाई कर रहे थे, उसके अंदर से हमने लिए हैं। उनमें से है चाको चुबंद, जिसका मायनी है शाश बशाश होना, परहेज़ करना, मना करना, धीमक, लकड़ी का कीड़ा, वज़ू, पानी से जिस्मानी अज़ा को साफ़ करने का एक इस्लामी तरीका। इसके बाद हम सवाल जवाब करेंगे। सवालों के जवाब लिखिए। किताब में ये सारे सवाल दिए हुए हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर आप लोगों के साथ, जवाब के साथ आप लोगों को यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ। पहला सवाल है, सेहतमंद रहना क्यों ज़रूरी है? सेहतमंद रहना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अल्लाह ताला भी हमें सेहतमंद देखना चाहते हैं। अगर हम अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे तो बीमार हो जाएँगे और अल्लाह ताला भी नाराज़ हो जाएँगे। सवाल नंबर दूसरा, साफ़ रहने से क्या फ़ायदा होता है? साफ़ रहने से बीमारियाँ हमसे दूर रहती हैं। खाना, तीसरा सवाल, खाना खाते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? खाना खाते वक्त दर्ज ज़ैल बातों का ख्याल रखना चाहिए। उनमें से पहला है, खाना बिस्मिल्लाह पढ़कर खाना चाहिए। दूसरा है, चबा चबा कर खाना चाहिए। सवाल नंबर चौथा, खाना खाकर अल्लाह ताला का शुक्र क्यों अदा करना चाहिए? इसका जवाब है, खाना खाकर अल्लाह ताला का शुक्र इसलिए अदा करना चाहिए क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी हैं और उसका शुक्र करने से नेमतों में इजाफ़ा होता है। सवाल नंबर पाँचवा, परहेज़ करने का क्या मतलब है? परहेज़ का मतलब है, परहेज़ करने का मतलब है कि इन चीज़ों और खानों से बचा जाए जिनसे डॉक्टर ने मना किया है, किया हो या किया हो, किया जाए। छठा सवाल, बीमारी में परहेज़ क्यों ज़रूरी है? बीमारी में परहेज़ इसलिए ज़रूरी है ताकि इंसान जल्द तंदुरुस्त हो जाए। सवाल नंबर सातवां, खुश और चाको चौबंद रहने के लिए कम अज़ कम दो फ़ायदे लिखिए।
खुश और चाको चौबंद रहने के दो फ़ायदे ये हैं। अपने काम खुद कर सकते हैं, मुश्किल काम भी आसानी से कर सकते हैं। आठवां सवाल है, आप साफ़ रहने के लिए किन बातों का ख्याल रखते हैं? ये आप खुद भी जो है अपने से लिख सकते हैं, जो जो कि आप समझते हैं कि हम साफ़ रहने के लिए किन किन बातों का ख्याल रख सकते हैं। हम साफ़ रहने के लिए मुंदरजा मुंदरजा ज़ैल बातों का ख्याल रखते हैं। मसलन दांत दांत रोज़ाना दो बार साफ़ करें। आपको पता है हम दांत रोज़ाना साफ़ करेंगे तो हम साफ़ रह सकते हैं। रोज़ नहाया करें, रोज़ नहा कर भी हम साफ़ रह सकते हैं और साफ़ कपड़े पहनकर अपने आप को साफ़ रखें। ठीक है? अब आपने क्या करना है, ये सारा काम आपने, आप लोगों ने अपनी नीट कॉपी पे नीट और क्लीन करना है। अब है लास्ट क्वेश्चन है जुमले। इन अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल करें। अल्फाज जुमले। सेहत, हमें अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए। चाको चौबंद, सेहतमंद लोग लोग ही खुश और चाको चौबंद रहते हैं। शुक्र, खाना ख़त्म करके अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हिफाजत, अली अपनी चीज़ों की हिफाजत खुद करता है। मुश्किल, अल्लाह ताला से दुआ मांगने पर हर मुश्किल काम आसान हो जाता है। यहाँ पे तो मैंने खुद से आपको अल्फाज जुमले बना दिए, आप अपनी मर्ज़ी से भी बना सकते हैं, अपने अल्फाज में जो है जुमले बनाएं। अगर आप यही बनाना चाहते हैं तो ठीक है, अगर नहीं तो आप लोग अपने अल्फाज में जुमले बनाएं। और ये सारा काम आप लोगों का साफ़ जो है नीट कॉपी पे होना चाहिए और आप लोगों ने इसको याद भी करना है। शुक्रिया।